Hello students and all the viewers, uh, today we are discussing uh, current affairs of Pakistan. तो आज हम कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे current affairs of Pakistan के हवाले से। तो अगर मैं पिछले वीडियोस की बात करूँ तो मैंने बहुत सारा कंटेंट पहले ही अपलोड कर दिया है for the preparation of University of Sindh के हवाले से। सो, जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं पहले जाके वो सारी mock test जो मैंने अपलोड की हैं, जो भी कॉन्टेंट मैंने अपलोड किया है, तो पहले जाके वो सारे वीडियोज़ देख लें ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज हम कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे current affairs of Pakistan को। तो एक बात याद रख लें, current affairs of Pakistan जब तक यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध की टेस्ट होगी उसके क्लोज क्लोज मतलब टेस्ट के पहले मैं एक फिर वीडियो अपलोड करूँगा current affairs of Pakistan के हवाले से, क्योंकि आपको पता है कि current affairs of Pakistan in one month in one month change हो जाते हैं काफ़ी। सो उसके ऊपर भी मैं एक और अलग वीडियो अपलोड करूँगा। तो ये जो आज करंट अफेयर मैं अपलोड कर रहा हूँ, ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे जिनने जिन्होंने कहा था कि सर करंट अफेयर्स के हवाले से एक वीडियो अपलोड करें, तो आज हम करंट अफेयर्स के हवाले से वीडियो अपलोड करूँगा। उसके बाद आ, मेरा कंटेंट जो होगा वो होगा इंशाल्लाह, फुल फोकस जो होगा वो होगा इंग्लिश के ऊपर। इंग्लिश के जो सेक्शन है जैसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन हो गई, ठीक है, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस हो गया, तो उसके ऊपर भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा। और उसके बाद भी मैं एक और general knowledge और generalscience के ऊपर वीडियो अपलोड करूँगा। उसके बाद मैथमेटिक्स में आपका नॉन वर्बल नॉन वर्बल क्योंकि मैंने अपलोड नहीं किया है, तो मेरी कोशिश यही होगी कि नॉन वर्बल के ऊपर भी एक वीडियो अपलोड करूँ। और उसके बाद मैं भी यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध के फॉर्म्स आ जाएँ तो उसके ऊपर एक वीडियो अपलोड करूँगा। मतलब कम्प्लीटली आपको गाइडलाइन मिलेगी यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध के हवाले से। तो इंशाअल्लाह स्टडी करते रहें, शेयर करते रहें, वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को बिना सब्सक्राइब किए चैनल को देख रहे हैं तो पहले जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ठीक है स्टूडेंट्स, तो बिना देर के हम अपने इस वीडियो लेक्चर को कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे current affairs of Pakistan से। तो आपका जो पहला क्वेश्चन है वो है who is the present present prime minister of Pakistan. तो Pakistan का प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर कौन है? शाहिद खाकान अब्बासी, इमरान खान, शहबाज शरीफ या अनवारुल हक काकड़। तो आपका जो current prime minister of Pakistan है वो है आपका अनवारुल हक काकड़। ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है which of the following is current who is the who of the following is the correct president of Pakistan. तो करंट प्रेसिडेंट ऑफ Pakistan कौन है? आसिफ अली जरदारी, डॉक्टर आरिफ अलवी या ममनून हुसैन या आपका डी ऑप्शन है मौलाना फ़ज़लुर रहमान। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा, तो करंट प्रेसिडेंट आपका Pakistan का क्या कौन है? डॉक्टर आरिफ अलवी। ठीक है सर, अब थर्ड जो क्वेश्चन है वो है who is the current governor of Pakistan. तो पाक सॉरी पंजाब, पंजाब का करंट गवर्नर कौन है? चौधरी सरवर, बलीगुर रहमान, शहबाज शरीफ या उमर सरफराज चीमा। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका बलीगुर रहमान, क्योंकि गवर्नर ऑफ पंजाब जो है करंट वो है बलीगुर रहमान। ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है who is the current governor of Sindh. तो सिंध का करंट गवर्नर कौन है? आगा सिराज दुरानी, शाह फरमान, कामरान खान टेसोरी या इमरान इस्माइल।
So your correct option is Kamran Khan Tessori, क्योंकि Kamran Khan Tessori is the current governor of Sindh. ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, who is the current governor of Balochistan? Balochistan का करंट गवर्नर कौन है? मोहम्मद खान अचकज़ई या मीर जान मोहम्मद जमाली या अब्दुल वली खान काकड़ या Syed Zahoor Ahmad Agha? So your correct option is Abdul Wali Khan Kakar. Abdul Wali Khan Kakar is the current governor of Balochistan. ठीक है स्टूडेंट, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है who is the present governor of Khyber Pakhtunkhwa? KPK का आपका प्रेजेंट गवर्नर कौन है? जस्टिस रिटायर अमानुल्लाह खान या शाह फरमान या हाजी गुलाम अली? सो आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका option number C, Haji Ghulam Ali is the current governor of Khyber Pakhtunkhwa. तो ठीक है स्टूडेंट, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वो है who is the current governor of Gilgit Baltistan? Gilgit Baltistan का करंट गवर्नर कौन है? राजा जलाल हुसैन या सैयद मेहदी शाह या मीर गजनफर अली खान या चौधरी परजेस बरजेस ताहिर? सो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो है current governor of Gilgit Baltistan is Syed Mehdi Shah. ठीक है सर, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है who is the current chief justice of Pakistan? तो current chief justice of Pakistan कौन है? जस्टिस गुलजार अहमद, मियाँ अब्दुल रशीद या मियाँ साकिब निसार या जस्टिस उमर अता बंदियाल? सो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा justice Umar Ata Bandial is the current chief justice of Pakistan. ठीक है सर, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है who is the head of state of Pakistan? तो स्टेट ऑफ Pakistan का हेड कौन है? प्राइम मिनिस्टर, चीफ जस्टिस या president? So head of state का जो हेड जो होता है स्टेट का वो होता है आपका प्रेसिडेंट होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है current chairman of senate. Senate का करंट Chairman कौन है? हसन इकबाल, डॉक्टर जफर इकबाल, रजा रब्बानी या सादिक संजरानी? सो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा Sadiq Sanjrani. Sadiq Sanjrani is the chairman of senate of Pakistan. ठीक है सर, नेक्स्ट जो ऑप्शन है क्वेश्चन है आपका वो है who is the current chairman of Pakistan cricket board? PCB का करंट Chairman कौन है? रमीज राजा, एहसान मानी या शहरियार खान या ज़का अशरफ? सो आपका करंट जो ऑप्शन होगा वो होगा Zaka Ashraf. Zaka Ashraf is the current chairman of Pakistan cricket board. ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है who is the current chairman of National Accountability Bureau, यानी नेब का करंट Chairman कौन है? ये भी आप याद कर लें कि NAB stands for National Accountability Bureau, क्योंकि ये भी पास पेपर में आया हुआ है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो नेब का करंट आपका Chairman कौन है? सैफुर रहमान, कमर जमान, आफ्ताब सुल्तान या नज़ीर अहमद? सो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा Nazir Ahmad is the current chairman of National Accountability Bureau. ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका who is the current chairman of FBR? तो एफ बी आर किसका फुल फॉर्म होता है? Federal board of federal board of revenue. ठीक है स्टूडेंट्स, तो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ये भी आप याद कर लें, FBR stands for Federal Board of Revenue. तो उसका करंट Chairman कौन है? मोहम्मद अशफाक अहमद, अंसर जावेद, जावेद इकबाल या मलिक अमजद जुबैर तिवाना? सो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा Malik Amjad Zubair Tiwana is the current chairman of FBR। ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है who is the current chairman of WAPDA? तो वापडा का करंट Chairman कौन है? तो वापडा का भी फुल फॉर्म आप याद कर लें कि वापडा किसका फुल फॉर्म होता है? Water and Water and Power Development, Water and Power Development Authority. तो आप ये भी याद कर लें कि वापडा का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है Water and Power Development Authority. ठीक है स्टूडेंट्स, तो वापडा का आपका करंट Chairman कौन है? अहमद कमाल, मुजम्मिल हुसैन या सजाद गनी। सो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा Sajjad Gani. Sajjad Gani is the current chairman of WAPDA. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये थे uh, कुछ current affairs जो हमने डिस्कस कर लिए, जिसमें गवर्नर्स, प्राइम मिनिस्टर कौन है, ठीक है, यहाँ कुछ चेयरमैन्स जो भी थे वो हमने डिस्कस कर लिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आ, मेरी कोशिश यही होगी कि टेस्ट से पहले मैं एक और current affairs के ऊपर वीडियो अपलोड करूंगा, क्योंकि हर मंथ आपके current affairs चेंज होते रहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब किया करें चैनल को, बिना सब्सक्राइब करके आप वीडियो मत देखें। ठीक है स्टूडेंट्स, तो लाइक करें, कमेंट किया करें और शेयरिंग शेयर भी किया करें अपने रिलेटिव्स और दोस्तों के साथ। ठीक है स्टूडेंट्स, अपना ख्याल करें। Keep on studying and sharing. Thank you.